नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबी का पाथफाइंडर पर एक और बहुत ही छोटी सी इस्टन यूरोप की कंट्री है जिसका नाम है स्लोवेनिया जो की आज चाइना जैसी बड़ी कंट्री के खिलाफ अपनी आवाज उठा रही है आप यहाँ पर देख सकते हैं यह वाली खबर आज से लगबग एक हफता पहले आई थी लेकिन इसको लेके developments almost daily level पर देखने को मिल रही है यहाँ पर China is deeply shocked by the planned Taiwan office in Slovenia सो Slovenia नाम की कंट्री है इसने क्या किया है कि इसने Taiwan के representative office को अपनी country में खोलने का ऐलान किया है जिस चीज के चलते चाइना काफी जादा यहाँ पे shock में आ चुकी है समझेंगे कि Eastern Europe की countries ऐसा क्यों कर रही है आपको बताऊंगा कि it is not just Slovenia बलकि और भी कई सारी countries हैं जो की आज चाइना के खिलाफ उतरने के लिए तयार हो चुकी है so इनी दो चीजों को समझने के लिए आए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को मेरा नाम है अनिरुद यदि आप लोग इस lecture की PDF को डाउनलोट करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिये गए टेलिगाम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं इसके इलावा आप लोग जूट सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well तो सबसे पहले Eastern Europe का एक basic सा map देख लेते हैं आज कल काफी चादा सूर्खियों में चल रही है यह वाली country that is the country of Ukraine खेर जिन countries के ऊपर हम लोग यहाँ पर ध्यान देना चाहते हैं सबसे पहले तो आप लोग बड़ा ध्यान से देखेगा यह वाली जो country जिसको की हम लोग लिथवानिया बोल रहे हैं इसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ और यहाँ पर बहुत ही important Baltic Sea देखने को मिलती है यह वाली आपकी जो states हैं इनको Baltic states भी कहा जाता है खेर एक और country जिसकी बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में उसको भी location ध्यान से देख लीजिए यह वाली country जो की Italy की bordering country है here we have the very very small country of Slovenia जो की आज चाइना के खिलाफ आख खड़ी है और एक और country जिसका नाम हम लोग लेने वाले हैं जो की Germany के साथ border लगाती है that is the very very famous country of the Czech Republic जो की काफी सारे tourists भी यहाँ से यहाँ पे जाते हैं विजिट करने के लिए यह वाली country भी आजकल काफी जाड़ सुर्ख्यों में चल रही है इन तीन countries का please आप यहाँ पे ध्यान दीजेगा और comment section में आप मुझे बता भी सकते हैं कि Slovenia की capital जो है वो आखिरकार कहां देखने को मिलती है यहाँ पर पिछले कुछ सालों में कई सारी छोटी और बड़ी-बड़ी democracies हैं जो की Central और Eastern Europe में देखने को मिलती है जो की Taiwan के साथ अपने diplomatic और economic ties को बढ़ाने की कोशिश कर रही है इसमें कुछ countries आपकी आती है Belgium, then we have Latvia, we have Netherlands, we have Slovakia यह कुछ ऐसी countries हैं जिनोंने हाल ही में पिछले कुछ time में अपनी legislature में resolutions को पास किया है so that Taiwan को अंतराश्टिय संगटनों के अंदर सदस्यता provide करवाई जा सके On the other hand, कुछ countries ऐसी हैं which includes Slovenia, Lithuania and Zek Republic जो की Taiwan के साथ अपने ties को बढ़ाना चाहती है और Taiwan के representative offices को अपनी countries के अंदर open भी कर रही है आज से जस्ट दो महीने पहले की बात है November 2021 में Taiwan का जो office है वो open हुआ था Lithuania की capital जिसका नाम है Willinius में यह वाला आप यहाँ पे देख सकते हैं The Taiwanese representative office in Lithuania और यह वाली खबर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं Now, China को उमीद यहाँ पे यह थी कि इस particular office का नाम दिया जाएगा Chinese Taipei लेकिन असल में इसको Taiwan के ही नाम से यहाँ पे open करवाया गया था Obviously, इस चीज़ को लेके China काफी हताश हुआ था और People's Republic of China ने अपने ambassador को recall किया था और यह भी demand किया था कि Lithuania अपने ambassador को Beijing से वापिस बुला ले Now, अब क्या हुआ है एक और country, छोटी सी country Slovenia के नाम से इसके PM ने same चीज़ को announce किया है That they are working with Taiwan to set up the mutual offices in the countries of Taiwan and the countries of Slovenia Now, इन्होंने कहा है कि वैसे तो यह वाले जो offices हैं Embassies के level के नहीं होंगे लेकिन यह almost उस level के होंगे जैसे कि कई सारी और countries यहाँ पर open कर रही है इन्होंने उधारन दिया Lithuania का क्योंकि वो भी already similar office यहाँ पर established कर चुकी है Slovenia ने यहाँ पर in fact यह भी कहा है कि हमें इस office को खोलने से कोई नहीं रोक सकता और यह भी कहा है कि जिस तरीके से चाइना आज की डेट में Lithuania को isolate करने की कोशिश कर रही है यह चाइना के लिए बिलकुल भी अच्छी बात नहीं है उन्होंने साथ ने यह भी कहा कि European Union आज की डेट में Lithuania को back कर रहा है जो कि आगे जाके चाइना के लिए जादा benefit नहीं करने वाला है इन्फाक इन्होंने यह भी कहा that these tactics can harm China in the long run in terms of trade relations एक तरीके से Slovenia के PM ने यहाँ पे चाइना को चेताव नहीं दी है कि अगर आप इसी तरीके से continue करते रहेंगे तो आपको आगे जाके वैपार में काफी नुकसान भी देखना पड़ सकता है now not just the country of Slovenia बलकि Zek Republic के नाम से जो country है इसने भी Taiwan के office को खोलने की बात करी थी यह वाली ख़बर October 22, 2021 की यह ख़बर आपके सामने है China warns Slovaks Zeks of Retaliation for Taiwan Minister Visit सो हुआ क्या था यहाँ पर कुछ टाइम पहले की बात है Zek के, Zek Republic एक senator है जिनका नाम काफी complex है मुझसे बोला नहीं जाएगा he led a delegation to Taiwan इसके जवाब में क्या हुआ in fact यह जब Taiwan गए delegation के साथ तो इन्होंने वहाँ पे speech में यह घोशित कर दिया कि मैं तो भई एक Taiwanese ही हूँ इसके जवाब में क्या हुआ था October 2021 में Taiwan के जो foreign minister है जिनका नाम है Joseph Wu इन्होंने एक business delegation को lead किया और यह जा पहुंचे Zek Republic और जब यह चीज हुई थी उस time पे China ने Zek Republic को कहा कि हम आपसे बहुत नाराज है क्योंकि आपने Taiwan के foreign minister को यहाँ पे अपनी country में host किया है So as you can see कई सारी countries हैं यहाँ पर पहले Lithuania, then we have Slovenia और अब आपके सामने Zek Republic भी सामने आई जिसने की almost यहाँ पे Taiwan को support किया है Now the problem कि यह सारी की सारी countries असल में ऐसा क्यों कर रही है देखिए इसको समझे असल में सबसे पहले इसमें आता है ideological reasons Taiwan की ही तरह कई सारे देश जो की Central और Eastern Europe में रहते हैं यह असल में एक टाइम पर one party की communist regime के द्वारा rule किये जाते थे और Central और Eastern Europe की जो countries हैं यह ideologically communist ideology को oppose करती हैं और यह USA के द्वारा जो lead किया जाने वाला NATO का block है उसको आज की date में support करती हैं ना इनका यह मानना है कि जो चीज ताइवान के साथ आज हो रही है वही चीज हमारे साथ एक time पर हुआ करती थी इसलिए आज हमें ताइवान को support करना चाहिए यह तो है इनका ideological reason लेकिन जो बड़ा कारण है वो यहाँ पर असल में economic reason है एक group बनाया गया था China के द्वारा जिस group का नाम था 17 plus 1 चाहिना ने उमीद यहाँ पर यह करी थी कि इस 17 plus 1 group के माध्यम से यह Central और Eastern European countries के साथ अपनी trade और investment के relations को promote कर पाएगा और यह वाला grouping जो है असल में China ने आज से लगभग 10 साल पहले स्थापित किया था इसमें जो 17 countries हैं यह Central और Eastern European countries है and plus 1 basically stands for China लेकिन interestingly क्या हुआ पिछले साल की बात है इस group में कुछ खास progress देखने को नहीं मिल रहा था और Lithuania ने China को यहाँ पर एक बहुती बड़ा जटका देते हुए इस group से अपने आपको withdraw कर लिया था disappointment over a lack of major Chinese investment has left the East European countries with little to lose by looking for other partners तो यह यहाँ पर काफी हताश थे और Lithuania के बाद almost ऐसा माले जे कि यह वाला जो grouping है यह काफी हद तक inactive भी हो चुका था now दूसरी तरफ ताइवान जो की दुनिया में एक बहुती बड़ा electronics good का manufacturing industry host करता है उसने यहाँ पर इनको अच्छे मौके दिये इन countries को जाके बोला कि हम आपकी countries में investment परने के लिए तयार है ताइवान की जानी मानी company जिसका नाम है Foxconn Technology Limited यह जाकर के जख Republic में बोलती है कि हम लोग आपके यहाँ पर दफ्तर खोलना चाहते हैं हम लोग आपके यहाँ फैक्टरीज खोलना चाहते हैं तो obvious सी बात है कि यह वाली जो countries थी इन्होंने ताइवान को support किया and that is why यह आज की date में Taiwan के offices को अपनी country में open करने की बात कर रही है so यह दो बड़े कारण है जिसकी वज़े से हम देख रही है कि जो countries पहले एक time पे China को support करती थी वो आज के time पे directly Taiwan को support करने में आ उतरी है और China के खिलाफ भी अपनी आवाज उठाने से पीछे नहीं हट रही है इस चीज को लेके China का reaction क्या होगा बड़ा obvious reaction होगा in response to the recognition given to Taiwan by the East European countries China ने कहा है that the government of people's Republic of China is the sole legitimate government representing the whole of China and the one China principle is the political basis for Slovenia and the EU's relation with China इन्होंने यहाँ पर word यूज किया one China principle अभ ये one China principle क्या चीज है basically one China principle या one China policy एक ऐसी policy है जिसके तहट China ये बोलती है कि असल में Taiwan कोई अलग province नहीं है Taiwan कोई अलग country नहीं है Taiwan जो है वो असल में China का ही हिस्सा है लेकिन Taiwan अपने आपको Democratic Republic of China के नाम से बोलता है जिस चीज को again China यहाँ पर support नहीं करती है तो इस policy का इस्तिमाल करते हुए China ने कहा है कि हम आग्रह करते है कि Slovenia और अन जो countries Eastern Europe की है वो वान चाइना के principle को ही follow करें नाव ये चीज़ obviously काफी intense हो चुक है बिस बिकॉस लिथवानिया एक छोटी सी country है लेकिन इतना daring कदम लिया बिकॉस वाई USA और कई सारी European Union के देश उसको support कर रहे थे similarly आज Slovenia ने इस तरह का कदम लिया है आगे ऐसा माना जा रहा है कि शायद Eastern Europe में इस चीज़ को लेकर tensions भी बढ़ सकती है क्या होता है देखना बाकी है फिलाल के लिए वीडियो में इतना जाने से पहले बताना चाहँगा कि हमारी इन से आटी जोगर्षी सीरीज शुरू हो चुकी है क्लास 8 की पहली क्लास कल होने वाली है 29 जैनवरी को इसमें तुनना बिल्कुल ना भूलें इसके साथी में Unacademy आपके लिए introductory offer लेकर आया है and using the code Unni UPSC आप यहाँ पे 20% का discount इसकाउंट अवेल करवा सकते हैं इसमें आपको additional benefits भी अवेलिबल करवा जाएंगे साथी में Iconica एक साल का course पे 75,000 का पढ़ता है जिसमें कि Unni UPSC code इस्तिमाल करके आप लोग 10% का discount और personal guidance भी अवेल करवा सकते हैं आपके वाले batches आपके लिए अवेलिबल करवाए जाएंगे और साथी में आप आने वाले दविवार के दिन इस combat में साल इसने using the code Unni UPSC. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.